तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका Instagram अकाउंट हैक हो जाए और आप उसे एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, हैकर आपके Instagram अकाउंट को हैक करने के बाद उसकी लॉगिन डिटेल चेंज कर देता है, रजिस्टर्ड EMail आईडी और Phone number बदल देता है, तो कैसे आप अपने Instagram अकाउंट को वापस रिकवर कर सकते हैं, कैसे हैकर का एक्सेस रिमूव करके अपने Instagram अकाउंट में वापस लॉगिन कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। सो फ्रेंड्स, अगर आपका भी Instagram अकाउंट किसी ने हैक कर लिया है और आप अपने Instagram अकाउंट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, हैकर ने आपकी EMail आईडी और Phone number भी बदल दिया है, तो अपने Instagram को वापस रिकवर करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली इस वीडियो में बताए गए स्टेप्स को फॉलो करना है। इस तरह से Instagram का लॉगिन पेज ओपन करना है, अपना यूजर नेम एंटर करना है और अगर आपने अपने Instagram अकाउंट को फेसबुक से लिंक किया होगा तो यहाँ पर आपको लॉगिन विद फेसबुक के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन अगर आपने फेसबुक से अपने अकाउंट को लिंक नहीं किया या फिर आपका फेसबुक अकाउंट नहीं है तो इस कंडीशन में आपको यहाँ पर गेट हेल्प लॉगिंग इन के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद Instagram का लॉगिन हेल्प पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको कांट रीसेट योर password के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट इंटरफेस में Phone number से अकाउंट रिकवर करने के लिए पूछा जाएगा। तो गाइस अगर हैकर ने आपके Phone number को चेंज कर दिया है तो इस मेथड से आप अपने अकाउंट को रिकवर नहीं कर पाएंगे, इसलिए यहाँ पर ट्राई अनदर वे के इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में two factor authentication code enter करने के लिए कहा जाएगा। तो गाइस अगर आपने अपने Instagram अकाउंट पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल किया होगा और उस टाइम पर आपने recovery कोड्स को सेव करके रखा होगा तो उनमें से किसी भी एक कोड को आप यहां पर एंटर करके अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास recovery कोड सेव नहीं है तो इस कंडीशन में आप यहां से अपने अकाउंट को रिकवर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइम पर जो बैकअप कोड Instagram ने आपके Phone number या फिर EMail आईडी पर भेजा होगा वो आपको अभी रिसीव नहीं होगा, क्योंकि हैकर ने आपकी EMail आईडी और Phone number को बदल दिया है, इसलिए बैकअप कोड अभी हैकर को रिसीव होगा। इसलिए यहाँ पर भी दोस्तों आपको ट्राई अनदर वे ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद बॉटम साइड से एक पॉपअप ओपन होगा, तो इसमें आपको गेट सपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह से आपके सामने रिक्वेस्ट सपोर्ट पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको माय अकाउंट वाज Hacked के इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और बॉटम साइड में नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा इसमें आपसे पूछा जाएगा कि आपने अपने Instagram अकाउंट पर अपनी खुद की फोटो शेयर की है या नहीं, आपकी खुद की फोटो आपके Instagram अकाउंट पर अवेलेबल है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर आपने अपने Instagram अकाउंट पर अपनी खुद की फोटो पोस्ट की हुई है तो आप इजीली अपने Instagram अकाउंट को इस मेथड के थ्रू रिकवर कर पाएंगे, अदरवाइज आपका अकाउंट रिस्टोर नहीं होगा। इसलिए दोस्तों अगर आपने अपने Instagram अकाउंट पर अपनी खुद की फोटो शेयर की हुई है तो यहाँ पर आपको Yes I have a photo of myself in my account के इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और बॉटम साइड में नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपको अपनी कोई भी EMail आईडी एंटर करना है, जिस EMail आईडी पर Instagram आपसे कांटेक्ट कर सके उसी EMail आईडी को आपको यहाँ पर एंटर करना है और सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद कोड एंटर करने का ऑप्शन आएगा और साथ ही आपकी एंटर की गई EMail आईडी पर एक कोड भेजा जाएगा जिसको आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसलिए आपको अपने EMail इनबॉक्स को ओपन करना है और EMail में आए कोड को कॉपी कर लेना है या फिर देख लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको उस कोड को एंटर करना है और कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद वीडियो सेल्फी लेने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको बॉटम साइड में नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही इस तरह से सेल्फी वीडियो लेने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको बताए गए इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग अपनी सेल्फी वीडियो क्रिएट करनी है। धीरे धीरे अपने फेस को ऊपर की तरफ ले जाना है, लेफ्ट और राइट इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग अपने फेस को धीरे धीरे मूव करना है। तो गाइस जैसे आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेंगे इस तरह से आपकी सेल्फी वीडियो क्रिएट हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपकी सेल्फी वीडियो सबमिट हो जाएगी और इस तरह से आपके सामने एक मैसेज आएगा जिसमें बताया जाएगा कि आपकी प्रोवाइड की गई EMail आईडी पर आपको तीन से चार दिनों में कांटेक्ट किया जाएगा। तो गाइस अब आपको यहाँ पर बॉटम साइड में डन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपकी रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी और तीन से चार दिनों के अंदर अंदर आपको Instagram से आपकी रिक्वेस्ट का रिप्लाई मिल जाएगा। तो दोस्तों इस बीच आपको वेट करना है, हो सकता है आपको 24 आवर्स में ही recovery लिंक मिल जाए। तो दोस्तों जैसे ही आपको Instagram की तरफ से मेल आएगा आपको अपने इनबॉक्स को ओपन करना है और इस तरह से your information is confirm subject से जो EMail आपको मिला होगा उसे आपको ओपन करना है और EMail में जो स्टेप्स बताए गए होंगे उन्हें फॉलो करना है। तो दोस्तों इस कंफर्मेशन EMail मिलने के 24 घंटों के अंदर आपको अपने अकाउंट को रिकवर कर लेना है। अगर आप 24 घंटों के बाद ट्राई करेंगे तो इस मेल में दिया गया लिंक एक्सपायर हो जाएगा। अब ये मेल मिलने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इस सिक्योरिटी कोड को कॉपी कर लेना है या फिर कहीं पर नोट कर लेना है। सिक्योरिटी कोड कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको रीसेट password के इस लिंक पर क्लिक करना है, जिसके बाद न्यू password क्रिएट करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको अपने Instagram अकाउंट के लिए कोई स्ट्रॉन्ग password क्रिएट करना है। password में अल्फा न्यूमेरिक की के साथ साथ स्पेशल कैरेक्टर भी आपको एंटर करना है, तभी आपको password स्ट्रॉन्ग बनेगा। password एंटर करने के बाद सेम password आपको न्यू password अगेन की फील्ड में एंटर करके वेरीफाई करना है और रीसेट password ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से आपके सामने सिक्योरिटी कोड एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको EMail में आए हुए सिक्योरिटी कोड को एंटर करना है। जिस कोड को आपने कॉपी किया था उसे आपको यहाँ पर एंटर करना है और नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से आपका Instagram अकाउंट सक्सेसफुली रिकवर हो जाएगा, अनहैक हो जाएगा और हैकर का एक्सेस भी आपके अकाउंट से रिमूव हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स अपने Hacked Instagram account को आप वीडियो में बताए गए इजी स्टेप्स को फॉलो करके रिकवर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको अपने Instagram अकाउंट की सिक्योरिटी को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना लेना है। अपने Instagram अकाउंट पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल कर देना है और two factor authentication option enable करते टाइम जो recovery कोड आपको मिलेंगे उन्हें कहीं पर नोट करके रख लेने हैं या फिर अपने किसी क्लाउड स्टोरेज में सेव करके रख लेने हैं।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।